आज मैं बनाने जा रहे हुँ एक कुटिंग वीडियो और यह है प्रेट पीजा यह बहुत ही इजी बनता है और शाम के नास्ते पे बहुत ही अच्छा लगेगा आपने वीडियो को देखिए और आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब मेरे चैनल को जरू किजिएगा और कमेंट बॉक्स में चैनल लिखिएगा यह वीडियो आपको कैसा लगा थेंक यू इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने एक डिश पे ले लिया ह है बारी कटी हुई प्यांज, सिमला मिर्च और टोमेटो और हरे मिर्च और मैंने ले लिया है चार बड़े ब्रेट के स्लाइसेस इसके साथ मैंने इंग्रेडियेंट्स ली है टोमेटो केचप चीज क्यूब्स औरिगैनो रेट्च ली फिलेक्स मैंने एक स्पून ले लिया है और स्पून पे मैं टोमेटो केचप ले रही हूँ यह टोमेटो केचप लेके मैं ब्रेट्स स्लाइसेस के ऊपर स्पून कर रही हूँ देखिए मैं कैसे स्पून की पीछे से स्लाइसेस के ऊपर ऐसे स्प्रेट करना पड़ेगा मैंने थोड़ा और टोमेटो केचप ले लिया है और अच्छे से स्पून के पीछे से स्लाइसेस के ऊपर स्प्रेट कर लोगी और इस तड़ा मैंने चारो स्लाइस तैयार कर लिया है पहले मैं ट्रॉपिंग्स तैयार कर लूँगी ब्रेट के स्लाइसेस के ऊपर पहले मैं टॉपिंग्स के लिए पियांस दे रही हूँ देखिए मैं कैसे पियांस इस पे ऊपर स्प्रेट कर रही हूँ इसके बाद मैं सिम्ला मिर्च दे रही हूँ आप अपनी इच्छा अनुर्शार बेजिटेबिल्स दे सकते हैं इसके बाद मैं टॉमेटो दे रही हूँ और इसके बाद मैं हरी मिर्च इसके ऊपर लगा रही हूँ देखिए कैसे तैयार हो चुका है और ये चारो को चारो मैंने तैयार कर लिया है देखिए कैसे खूब सुरत लग रही है इसके बाद मैं इसके ऊपर चीज की उप्रेट कर दूँगी ये इस रेशिपी की में इंग्रेडियेंट से ये चीज इसके ऊपर अच्छे से स्प्रेट करना परेगा ये चीज जब मेल्ट होगा इसके ऊपर अच्छे से लग जाएगा तो ये वेजिटेबल्स नहीं गिरेगी देखिए और खाने में भी बहुत स्वाद आएगा बिल्कुल पिजा की तड़ा ही बन रहा है बहुत इजी रेशिपी है इसके ऊपर मैं औरिगैनो स्प्रेट कर लूँगी ये औरिगैनो आपको बाजार में बहुत इजी ली मिल जाएगा आप अपनी इच्छा अनुसार इसके ऊपर औरिगैनो स्प्रेट कर सकते हैं इसके बाद मैं रेट चिली फ्लेक्स इसके ऊपर स्प्रेट कर लूँगी चिली फ्लेक्स अब कितना खाएंगे ये आपके ऊपर डिपेंट करता है अब चितना तीखा खाते हैं उसके अनुसार चिली फ्लेक्स डाल लीजिए और ये देखिए चारो के चारो मैंने माइक्रोएब ग्रीन स्टेंड पे लगा लिया है देखिए कितना खुबसूरत लग रहा है और इसके बाद इसको मैं माइक्रोएब के डालूंगी देखिए मैं ये माइक्रोएब पे डाल दिया है और इसको मैं ग्रील मोड में दूंगी पहले पांच मिनिट मैं इसको दूंगी और बाद में दो मिनिट मैंने और दिया था टोटल साथ मिनिट मैंने इसको तैयार करने के लिए दिया था देखिए कैसे अच्छे से हो रहा है और 7 मिनिट हो चुका है मैं इसको बाहर कर लूँगी देखिए कैसे चीज मेल्ट हो गया है और वेज़ेबल्स भी पक गया है और ब्रेट स्लाइसेस भी फ्रांची हो चुका है यह एक प्लेट में मैंने सर्फ कर लिया है यह आप ऐसे भी खा सकते हैं यह बहुत ही टेस्टी रेसिपी है तो यह थी मेरी आज की रेसिपी ब्रेट पीजा यह रेसिपी को आप घर में जरूर ट्राइ करना और ट्राइ करके मुझे कामिट ब्रक्स में जरूर बताना यह रेसिपी कैसे बना और मेरी वीडियो को अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और मेरे चानल को सब्सक्राइब जरूर करना थेफ ब्राइब यह रेसिपी जरूर जरूर को अच्छावारा ब्राइब गगाशना यह रेसिपीन तो लाइब जरूरर जरूर बेटार प्ष़शना तो टुरूर बगल झाल झाल